अलो गाईज, वेलके प्रियल काफेक्स, कैसे है अब सब लोग, अब सब लोग मझे में होंगे और मास्त होंगे तो गाईज, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, Top 10 SUV कार in terms of sale February मन्त में किस कार ने किती उनिट सेल करी है, आज की वीडियो में देखेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं, number 10 position की कार की, तो number 10 position में जो कार आती है, वो आती है Hyundai Extra and Hyundai Extra जिस segment में आती है, आज कल इस segment में बहुत tough competition होगा है Hyundai Extra के लिए ये segment particular एक कार रूल कर रही है, आगे चलके हम वीडियो में देखेंगे कौन सी कार इस segment को रूल कर रही है but बात करें Hyundai Extra की, तो Hyundai Extra ने जो February मन पे सेल करी है, वो है 7,582 units and अगर इस कार के आप सेल्स देखोगे न, तो उसकी सेल्स में ये कार near about इतनी unit सेल करती भी आ रही है, इसके आसपास इसकी सेल्स चल रही है, हर महीने में तो ना जदा बढ़ती भी सेल्स दिख रही है, ना जदा गिरती भी, same unit of car ये सेल कर रही है, but इस segment में और भी ऐसी कारे है, जो इससे बहुत अच्छा परपॉर्म कर रही है, तो ये segment अभी Hyundai Extra के लिए बहुत टप है, देखते हैं आने वाले दिनों में Hyundai Extra कितना और इंप्र इस car ने 8,933 unit सेल करी है, अगर मैं सो compare करूँ इसकी last month February सेल्स, तो last month इस car ने 9,997 unit सेल की थी, तो थोड़ा बहुत decrease आपको देखने को मिलेगा इस car की सेल्स में, but जिस segment की ये car है, इस segment में बहुत सारी car है आगे है अचकल मार्केट में, ये भी बहुत tough segment बन गया है, and competition ब बात करूँ तो Kia Sonet ने February month में 9,102 unit सेल करी है, and वहीं इसको compare करूँ इसकी 2023 fab month की सेल से, तो fab month में last year उन्होंने जो सेल की थी, वो थी 9,836, तो again इस car में भी आपको थोड़ा बहुत कमी देखने को मिलेगी इस car की सेल में, last year की comparison में, and बात करें number 7 position की, तो number 7 position पे जो कार आ आती है, वो आती है, Maruti की तरफ से Grand Vitara, and Grand Vitara की सेल की अगर में बात करूँ तो February month में इस car ने 11,002 unit सेल करी है, and वहीं compare करूँ इसको last year की सेल से, इसकी February month की, तो last year उन्होंने February month में 9,183 unit सेल की थी, Grand Vitara एक बहुत अच्छा product है, and काफी consistent इसकी सेल रहती है, इस segment के अगर मे सेल और ज्यादा increase होगी, तो इस बात करते है, हम number 6 position की car की, तो number 6 position पे जो कार आई है, इस February month में पे वो है, Maruti Fronks, and Maruti Fronks ना ये बहुत ज़्या सर्प्राइजिंग ली है, कि इस car ने बहुत अच्छा perform किया, इस महीने, and अगर इस महीने की सेल की बात करूँ ना, इस कार क 68 unit, and ये जो units में बता रहो न, sales की, ये बहुत अच्छा figure है, newly launched car का इतने अच्छे unit सेल करना, एक बहुत अच्छी बात है, and I hope कि Maruti Fronks की आपको sales और बढ़ती भी नजर आएंगी, आने वाले time में, तो we hope कि Fronks और अच्छा perform करेगा, coming months में, बात करते है, number 5 position की car की, तो number 5 पर चुकार आई है, वो है Tata Nexon, Tata Nexon को हमने generally इस segment में, top 3 cars की list में ही देखा है, but इस बार इसकी position थोड़ी down गई है, and ये number 5 position पर आई है, and बात करूँ, इस car की sales की, तो sales के अगर बात करूँ, February मन्त में, तो इस car ने sale करी है, 14,395 units, अगर आप इसकी sales देखोगे न, त की sales से, and वहीं अगर इसको compare करूँ, इसके last year की sales से, तो last year उन्होंने February मन्त में, 13,914 units, तो last year के comparison में, थोड़ा बहुत sales में, units बढ़ी है, but अगर compare करूँ, इसको last month की sales से, तो थोड़ा बहुत down देखने को मिलेगा, आपको Nexon की sales में, इसलिए ये car number 5 position पर आ गई है, इस Scorpio ने February मन्त पे 15,051 units sale की है, and वहीं इसको compare करूँ, इसकी last year February मन्त की sales से, तो last year उन्होंने February मन्त में, 6,950 units sale की थी, देख रहे हो, अब कितना difference आ गया है Scorpio की sales में, and इस list में जित्ती भी cars है, सबसे जादा increment अगर sales की terms में देखा गया है, तो वो महींदा Scorpio में देखा गय 50 units, and कहा 15,051 units, बहुत बड़ा difference दिखने को मिला है, इस car की sale में, and I hope कि ये car इसी तरहे continue अच्छा perform करती रहेगी, तो बात करते है number third position की car की, तो number third position इस मही ने जिस car को मिली है, वो है Hyundai की तरफ से Hyundai Krata, and Hyundai Krata ने जो unit sale करी है February मन्त में, वो है 15,276 unit, and वहीं अगर इसको compare से February से, तो वो थी 10,428 units, तो जब से इस car का facelift आया ना, तब से लोगों का interest बड़ा है, इस car की तरफ से, and अगर आप देखोगे, Seltos को इतना ज़दा, लोगों का traction नहीं मिला, जितना इस car की तरफ लोग जा रहे है, Hyundai Krata की demand ज़ादा बड़ी है, compared to Seltos, Hyundai Krata का जब से पे units, काफी अच्छी sale हुई है, तो number third position पे ये कार आई है, अब बात करते है, number second position की car की, तो number second position पे जो कार आई है, वो आती है, मारूती की तरफ से, मारूती ब्रेजा, ब्रेजा ने फाइनली नेक्सान को पीछे किया है, and इस बार number second position की car हासिल करी है, तो बात करें मारूती ब्रेजा की फेबरी मन्त की sale की, तो मारूती ब्रेजा ने फेबरी मन्त में जो sale की है, वो है, 15,765 unit, and वहीं अगर इसो compare करो, इसकी last year, फेबरी मन्त की sale से, तो वो थी 15,787 unit, तो finally, नेक्सान को पीछे करके, ब्रेजा number second position पे car आगी है, and जिन लोगों को भी ऐसी car चाहिए reliable car चाहिए, जिन लोगों को 14-15 साल अपना car, एक ही car चलानी है, ज़्यादा change नहीं करनी, वो आग बंद करके इस car की तरफ जाते है, बहुत अच्छा product है मारूती की तरफ से, and consistent, over the year consistent perform करता आ रहा है, हमेशा top 10 SUV car की list में ये रहकार रहती ही है, and I hope ये आगे चलके और अच position पे जो car इस महीने आई है, वो है, Tata की तरफ से, Tata Punch, Tata Punch जो से मैं आपको पहले ही बचाय था, mid-size SUV segment की car आती है, और इस segment में ये car rule कर रही है, फिलाल, and month on basis पे ये car 15,000 plus unit sale कर रही है, काफी अच्छा perform कर रही है, जब से ये car launch हुई है, तब से इस car ने बहुत अच्छा perform किया है, और बात करूँ इसकी February month की sale की, तो इस car ने इस महीने 18,438 unit sale करी है, और वहीं compare करूँ इसको last year February month की sale से, तो last year उनोंने February month में 11,169 unit sale की थी, तो बहुत ज़्यादा difference आपको देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा units ज़्यादा बिकी हैं इस बार इसकी, और लोग काफी ज़्याद हैं जा रहे हैं इस car के तरफ, इन लोगों को भी mid-size SUV segment में, बजट segment में car ढूंटे है SUV फील वाली, वो इस car के तरफ जा रहे है, और पिलाल तो इस segment को rule कर रही है, and top 10 SUV car की list में इस महीने ये number 1 पे आई है, तो ये guys, ये तो रही हमारी top 10 car की list, February month की in terms of sale, आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे comment section में बताईएगा, अगर आप शर्में नए हो तो प्लीज subscribe जरूर कीजिए को मैं चैनल को, मैं मिलता हूँ आपसे next वीडियो में, तब तक ले, बाई